सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पे। दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए, एक बार सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी लोग। मेरी आवाज आ रही होगी तो बताइए यस सर आपकी आवाज आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पे रोज शाम को पांच बजे अपनी क्लास होती है, डेली शाम को पांच बजे wifistudy 2.0 पे। इसमें हम लोग अप्रैल का रिवीजन कर रहे हैं। अभी ESIC के पेपर हुए, आरबीआई असिस्टेंट मेंस के पेपर हुए, इन सब में जो है दोस्तों एक चीज कॉमन थी, अप्रैल से बहुत क्वेश्चन पूछे थे। अप्रैल का रिवीजन यहाँ पे शुरू हो गया है। मई का रिवीजन दोस्तों तीन बजे यहाँ ऐप पे अपनी क्लास होती है, फ्री स्पेशल क्लास डेली होती है दोस्तों। यहाँ पे आपको जरूर ज्वाइन करना है, जरूर जुड़ना है, निश्चित जुड़ना है दोस्तों आपको, क्योंकि भाई अगर हमने अप्रैल ऐप पे पढ़ाया था उस समय और वहां से क्वेश्चन आए, अब मई पढ़ा रहा हूं तो मई से क्वेश्चन आएंगे क्योंकि लेटेस्ट मंथ से क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्लास ऐप पे हो रही है, फ्री में हो रही है, क्विज बाय पोल के थ्रू हो रही है। इस क्लास को मिस नहीं करना है। जीए बाय पीयूष सर पे इसका लिंक मैं भेज देता हूं। इसके अलावा दोस्तों प्लस बैच भी मैं लॉन्च करने वाला हूं परसों से, शाम को सात से नौ में बैंकिंग को प्योर बैंकिंग कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, जो कि बिगनर से लेके एडवांस तक के लिए बहुत ही यूजफुल होगा। और उन्हीं उन्हीं टॉपिक को पढ़ाऊंगा जो आप लोगों के लिए बड़ा यूनिक होगा, एग्जाम ओरिएंटेड होगा, बड़ा ही मतलब सारे टॉपिक नहीं, केवल वो टॉपिक जो एग्जाम में बैंकिंग अवेयरनेस में पूछे जा रहे हैं उनको बहुत ही ढंग से पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा आज रात को दस बजे से, आज रात को दस बजे से दोस्तों फिनेंशियल current affairs की क्लास जो मैं हमेशा प्लस पे लेता था, इस बार फ्री स्पेशल क्लास में ले रहा हूं आप लोगों के कहने पर कि सर इस बार हम लोगों को भी फाइनेंशियल current affairs का फायदा दीजिए, क्योंकि ईसीजीसी में फाइनेंशियल current affairs ज्यादा आते हैं, तो हम लोगों को भी सर उसका फायदा मिलना चाहिए। तो मैंने कहा ठीक है, इस बार प्लस वालों के लिए नहीं, स्पेशल वालों के लिए ये व्यवस्था कर देते हैं। तो ये भी क्लास फ्री में आज रात को दस बजे से शुरू हो गई है। आज पहली क्लास है, सभी को ताबड़तोड़ तरीके से आना है। Free special class GA by Piyush sir Telegram पे आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। दोस्तों आज उन्नीस तारीख है और बीस परसेंट जो सेव करने का, जो सिक्स मंथ एक्सटेंशन का जो मौका है प्लस Subscription लेने का, उसका आज आखिरी दिन है PSR10 code use करने पर। ओके दोस्तों बहुत सारे बैचेज आपको मिलते हैं, टेस्ट सीरीज मिलती है, प्लस Subscription लेने पर आपको दोस्तों अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है, live classes, weekly test, structured course, study material, expert guidelines, personal guidance, study planner, ये सारी चीजें प्लस और आइकोनिक पर मिलते हैं। आइकोनिक में थोड़ा सा प्रेफरेंस मिलता है आपको, प्लस वालों से पहले आपके डाउट्स क्लियर होते हैं Unacademy ऐप पर जो आप सेल्फ स्टडी के पूछते हैं स्क्रीनशॉट अपलोड करके। लाइव क्लास में जब आप टीचर से डाउट पूछते हैं कॉल करके तो वो आइकोनिक वाले का पहला आंसर दिया जाता है। तो प्लस और आइकोनिक दोनों के चार्जेस क्या हैं? प्लस के चार्जेस है तीन सौ चौवन रुपए पर मंथ, साढ़े आठ हजार रुपए, और आइकोनिक के जो चार्जेस हैं वो हैं चार सौ सत्रह रुपए पर मंथ, दस हजार रुपए। PSR10 code use करने पे दोस्तों आपको बम्पर डिस्काउंट भी मिलता है। कुछ भी इनअप्रोप्रिएट लगे तो दोस्तों रिपोर्ट कीजिए। Piyush Singh नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं दोस्तों। तीन बजे मेरी डेली क्लास होती है, लाइव चैट में भी ऑप्शन दिया हुआ है मुझे फॉलो करने का ऐप पर, और डिस्क्रिप्शन में भी मुझे टेलीग्राम मेरे और मेरे प्रोफाइल को आप जो है देख सकते हैं, लिंक उसको फॉलो कर सकते हैं। बैंक एग्जाम पे Piyush Singh सर्च करके भी फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के बाद आपको मेरे सारे प्लस कोर्सेज भी दिख जाएंगे। जितने भी प्लस कोर्सेज मेरे हैं, टीचरों के हैं, आने वाले हैं टीचर उनके हैं, वो सभी इस पे मिल जाते हैं। दोस्तों कल मैंने ये आखिरी क्वेश्चन कराया था जिसमें मैंने पूछा था कि को लेंडिंग मॉडल में, को लेंडिंग मॉडल में एक बैंक एनबीएफसीज के साथ टाई अप कर रहा है आरबीआई के कहने पर कि न तो इंडस्ट्री को पैसे की कमी हो, एमएसएमई को पैसे की कमी हो, लोगों को पैसे की कमी हो, रियल एस्टेट में मंदी आ रही है तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों को भी पैसे की कमी ना हो, इसके लिए बैंकों से टाई अप करे जा रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो कि भारत का सबसे बड़ा बैंक है, दुनिया का सबसे बड़ा बैंक है ब्रांचों की संख्या के मामले में और एम्प्लॉइज के मामले में और ब्रांचेस के मामले में और कस्टमर के मामले में, दोस्तों उस बैंक ने पांच हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों के साथ ऐसा एग्रीमेंट किया है। वो पांच जो कंपनियां हैं हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, जो कि पंजाब पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस है, इंडिया इन्फोलाइन हाउसिंग फाइनेंस है, श्री राम हाउसिंग फाइनेंस है और एडलवाइज हाउसिंग फाइनेंस है और कैपरी ग्लोबल हाउसिंग फाइनेंस है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
तो ये पांचों के साथ हुआ था, ये कल हम लोगों ने पढ़ा था। और कल हम लोगों के मन में एक बात आई थी कि सर आरबीआई तो कल आपने रिवाइज करा दिया था, sbi को भी रिवाइज करा दिया जाए। तो कल हमने वादा किया था आपसे कि sbi को पढ़े बहुत दिन हो गया है, रिवाइज करेंगे। तो दोस्तों sbi का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। sbi भारत का सबसे बड़ा बैंक है, एसेट के मामले में, डिपॉजिट के मामले में, ब्रांचेस के मामले में, प्रॉफिट के मामले में, कस्टमर के मामले में और एम्प्लॉइज के मामले में। अभी दुनिया के सबसे बड़े कंपनियों में रिलायंस की स्थिति जो है वो फिफ्टी थर्ड है इन सारे पैरामीटर्स पे, और दूसरे नंबर पे भारत से कोई बैंक, कोई कंपनी है तो वह sbi ही है। आपको मैंने सुबह पढ़ाया था जो 105वें नंबर पे है, और कोई नहीं है। टीसीएस, एचडीएफसी कोई नहीं है, आईसीआईसीआई, इन्फोसिस कोई नहीं है। दूसरे नंबर पे रिलायंस के बाद sbi है, क्योंकि वहां पे एसेट का भी देखा जाता है, मार्केट कैपिटलाइजेशन भी देखा जाता है, प्रॉफिट भी देखा जाता है, बहुत सारे चार पैरामीटर्स देखे जाते हैं। sbi दोस्तों लार्जेस्ट कॉमर्शियल बैंक है दुनिया का, ब्रांचेस की संख्या के मामले में बाईस हजार ब्रांचेस हैं। जब मर्जर हुआ था तो चौबीस हजार ब्रांचेस थी 2017 में जब मर्जर हुए थे छह बैंकों के इसमें। दोस्तों all India rural credit survey committee के हेड थे एडी गोरेवाला। इन्हीं कमेटी के रिकमेंडेशन पर sbi आई थी दोस्तों 1 जुलाई 1955 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को का नाम बदल के। दोस्तों सन 2008 तक sbi का इसमें जो है, सन 2008 तक एस आरबीआई का इसमें शेयर था 60% का, यानी ये आरबीआई की सब्सिडियरी थी। लेकिन क्योंकि आरबीआई एक सेंट्रल बैंक है तो इसकी किसी भी बैंक में शेयर नहीं होना चाहिए, ऐसा सरकार ने माना कि अंपायर का कोई टीम नहीं होना चाहिए वरना आईपीएल जिता देगा उसको। तो फिर नेशनल हाउसिंग बैंक से, नाबार्ड से और sbi से आरबीआई के सारे शेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टेक ओवर कर लिए। तो दोस्तों आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इसमें 61.23% शेयर है। कितना है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 61.23% शेयर है sbi में। अब वही मेजॉरिटी शेयर है जो पहले आरबीआई के पास थी। आरबीआई नॉन बैंकिंग फील्ड में अभी भी सब्सिडरीज रखे हुए हैं, जैसे कि रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, जैसे कि इफ्टास, जैसे कि रिबीट, जैसे कि डीआईसीजीसी, जैसे कि बीआरबी एनएमपीएल, ऐसी बहुत सारी सब्सिडरीज आरबीआई की अभी भी हैं।
दोस्तों, अभी sbi के हेड दिनेश कुमार खारा हैं, लेकिन इसके पहले जो है रजनीश कुमार जी इसके चेयरमैन थे, जो आजकल बर्न एंड ब्रेड करके <laughs> कंपनी है उसके डायरेक्टर बने हुए हैं। उसके बाद हीरो मोटो कॉप के बने हुए हैं, ओयो के बने हुए हैं, भारत पे के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं, एचएसबीसी एशिया के हैं दोस्तों, आंध्र प्रदेश के एडवाइजर हैं, एल एन टी इन्फोटेक के हैं दोस्तों। कितनी कंपनियों का नाम लिया जाए, उनकी एक बुक भी आई है कस्टोडियन ऑफ द ट्रस्ट। उसके पहले जो चेयरमैन थी वो थी अरुंधति भट्टाचार्य, जो कि पहली महिला चेयरपर्सन थी इस बैंक की, जो पीओ लेवल से उठ करके वहां तक पहुंची थी। कभी आपसे बैंक के इंटरव्यू में पूछा जाए कि आप बैंक क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, एसएससी क्यों नहीं ज्वाइन कर रहे हैं, तो आप कह सकते हो कि बैंक ही वो क्षेत्र है जहां मैं पीओ से बैंक के सीएमडी पोस्ट तक, सीईओ पोस्ट तक पहुंच सकता हूं। तो दोस्तों sbi के 16 रीजनल हब हैं, 57 जोनल ऑफिसेज हैं और sbi का अपना एक ऐप भी है जिसको योनो ऐप कहा जाता है, यू ओनली नीड वन जिसकी फुल फॉर्म है। दोस्तों sbi के वैसे तो बहुत सारी टैगलाइंस बनी, जैसे एक टैगलाइन है विगत 200 वर्षों से आपकी सेवा में सदैव तत्पर। 200 वर्षों से क्यों? क्योंकि 1806 में बैंक ऑफ बंगाल आया था, 1840 में बैंक ऑफ बॉम्बे आया था, 1843 में बैंक ऑफ मद्रास आया था। ये तीनों अंग्रेजों की अलग-अलग प्रेसिडेंसीज की बैंक थी। ये तीनों प्रेसिडेंसी बैंकों को मर्ज करके 27 जनवरी 1921 को इंपीरियल बैंक बना। वही आगे चल के इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले आरबीआई की तरह वो लाइसेंस देता था, वही आगे चल के sbi बना 1 जुलाई 1955 को। इसीलिए sbi को कहा जाता है कि आरबीआई जहां नहीं होती वहां sbi आरबीआई की भूमिका में होती है, क्योंकि sbi का जन्म तो बहुत पहले हो गया था, आरबीआई का जन्म तो 1935 में हुआ। यानी sbi का जो पुराना वर्जन था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, वो बैंकों को लाइसेंस दिया करता था आरबीआई के जन्म के पहले। दोस्तों इसकी जो टैगलाइन है वो है pure banking nothing else, with you all the way भी एक टैगलाइन है, bank of the common man, banker to every Indian और नेशन बैंक ऑन अस, ऐसी इसकी टैगलाइन है। दोस्तों 2017 में 1 अप्रैल को जब मर्जर हुआ, बहुत बड़ा मर्जर हुआ, जिसके बाद sbi दुनिया के टॉप 50 बैंकों में आया, तो उसमें 5 sbi के सहयोगी बैंक्स थे दोस्तों, 5 sbi के एसोसिएट्स थे और एक था भारतीय महिला बैंक।
भारतीय महिला बैंक दोस्तों और पांच sbi के सहयोगी बैंक्स थे दोस्तों, वो सब मर्ज हुए थे। पांच sbi के सहयोगी बैंक्स कौन थे? State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank State Bank of Patiala, State Bank of Travancore और स्टेट बैंक ऑफ मैसूर। दोस्तों ये सब राजाओं के बैंक्स थे, रियासतों के बैंक्स थे, जैसे बीकानेर रियासत का बैंक, जयपुर रियासत का बैंक, हैदराबाद रियासत का बैंक, पटियाला रियासत का बैंक, त्रावनकोर रियासत का बैंक और मैसूर रियासत का बैंक। दोस्तों मर्जर के बाद जो टैगलाइन बनी वो बनी क्या कि ये ग्लोबल बैंक बन गया, छह बैंक और इसमें ऐड हो गए। ये भारतीय महिला बैंक जो है निर्भया केस के बाद केवल महिलाओं के लिए शुरू किया गया था, फ्लॉप हो गया। तो दोस्तों इसका टैगलाइन बन गया बड़े बैंक के बड़े फायदे, बड़े बैंक के बड़े फायदे। दोस्तों sbi के चेयरमैन दिनेश कुमार खरा हैं, अश्विनी भाटिया, अश्विनी तिवारी, सीएस शेट्टी और जानकी रमन इसके चार एमडी हैं। अभी अश्विनी भाटिया की जगह एक नए जो है अपॉइंट हो जाएंगे, अभी एक नए अपॉइंट हो जाएंगे पर्सन। दोस्तों sbi का मार्केट शेयर 25% का है, यानी सैकड़ों बैंक एक तरफ और एक बैंक एक तरफ। 45 करोड़ कस्टमर हैं दोस्तों, 22,000 ब्रांचेज हैं, बासठ हजार एटीएम हैं और वो विड्रॉल मशीन भी है, बासठ हजार। ये क्वेश्चन एक बार एग्जाम में पूछा था जब मर्जर हुआ था कि sbi के कितने एटीएम हैं, उस समय 59,000 एटीएम थे, उनसठ हजार एटीएम थे, अभी तो बासठ हजार छह सौ सत्रह एटीएम हो चुके हैं। दोस्तों इकहत्तर हजार नौ सौ अड़सठ बिजनेस करस्पॉन्डेंट आउटलेट्स भी हैं, इकहत्तर हजार नौ सौ अड़सठ बिजनेस करस्पॉन्डेंट दोस्तों इसके आउटलेट्स भी हैं, ये बात ध्यान में रखना होगा, ठीक है। बिजनेस करस्पॉन्डेंट अभी इन्होंने किसको बनाया ये भी याद रखिए, समझे। तो दोस्तों इन्होंने जो है पैसा लो को अपना बिजनेस करस्पॉन्डेंट भी बनाया था पार्टनर नेशनल लेवल पे। दोस्तों इनकी 31 देशों में उन दो सौ उनतीस ऑफिसेज हैं, दो सौ उनतीस ऑफिसेज हैं। भारत का कोई भी बैंक इतनी ज्यादा विदेशी ब्रांच नहीं रखता है। सबसे ज्यादा विदेशी ब्रांचों वाला बैंक भी भारत का sbi ही है।
दोस्तों sbi से क्वेश्चन जो है ये केवल बैंक के एग्जाम में ही नहीं, आईएएस और एस और एसएससी के भी एग्जाम में पूछता है, क्योंकि भैया ये जो है ना, ये आपका भारत का सबसे हार्ट लाइन है, जहां पे रोड नहीं है, नाव से जाते हैं लोग, वहां भी ब्रांचेस है। हाउस बोट पर दोस्तों जो है कि एटीएम खोला हुआ है डल झील में। दोस्तों sbi के नए सीएफओ चरणजीत सिंह अत्रा हैं, sbi कार्ड के हेड हैं राम मोहन राव अमारा, sbi जनरल इंश्योरेंस के प्रकाश चंद कांडपाल, sbi लाइफ के महेश कुमार शर्मा और sbi म्यूचुअल फंड के विनय तोनसे। दोस्तों sbi कार्ड का हेडक्वार्टर गुड़गांव में है, बाकी सबका हेडक्वार्टर मुंबई में है। सिम बाइंडिंग फीचर इन्होंने योनो ऐप पर शुरू भी किया है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों sbi ने अभी बैंक का इंश्योरेंस टाई अप किया है जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने आईडीएफसी फर्स्ट के साथ। दोस्तों जब भी कोई बैंक इंश्योरेंस कंपनी के साथ टाई अप करता है तो उसे बैंक का इंश्योरेंस टाई अप कहते हैं। दोस्तों इसने जो है जेएसडब्ल्यू सीमेंट में माइनॉरिटी हिस्सेदारी भी ली है 100 करोड़ रुपए निवेश करके। sbi ने पैसा लो को अपना नेशनल कॉर्पोरेट बिजनेस करस्पॉन्डेंट भी बनाया है। दोस्तों बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम ने दोस्तों रुपए का कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड भी इसके साथ लॉन्च किया है। भारत पेट्रोलियम ने क्रेडिट कार्ड इसके साथ लॉन्च किया है, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ डेबिट कार्ड लॉन्च किया है। sbi ने दोस्तों नेहरू जूलॉजिकल पार्क में 15 टाइगर्स को अडॉप्ट भी किया है। टाटा मोटर्स के साथ sbi का टाई अप हुआ है दोस्तों टू व्हीलर लोन और अरे फोर व्हीलर लोन फाइनेंस के लिए। एनएसई एकेडमी के साथ इन्होंने एक ऑनलाइन कोर्स भी शुरू किया है। sbi कार्ड ने फैब इंडिया के साथ टाई अप किया है। जमशेदपुर फुटबॉल क्लब को दोस्तों इन्होंने स्पॉन्सर किया है। डल झील पर फ्लोटिंग एटीएम लॉन्च किया है, उसके पहले दोस्तों वेम्बनाड झील पर भी किया था। दोस्तों इनका जो लोगो है ये कंकरिया लेक, अहमदाबाद के कंकरिया लेक से डिजाइन जो है लिया गया है और इसको लॉकर की चाबी भी माना जाता है और एक नागरिक को सुरक्षा कवच में भी इस लोगो को माना जाता है। दोस्तों इसकी इको रैप रिपोर्ट ने जीडीपी फोरकास्ट 8.8% आंकी थी। आईएनएस विक्रमादित्य पर इन्होंने sbi नव ई कैश कार्ड भी लॉन्च किया था। इन्होंने विद्यार्थियों की स्कॉलरशिप के लिए मिशन यूके अभियान भी चलाया था, जो अभी हाल ही में एग्जाम में पूछा भी था कि मिशन यूके अभियान किस बैंक द्वारा चलाया गया था, अभियान था।
दोस्तों एनपीसीआई के साथ मिलकर के रुपे सॉफ्ट पीओएस भी इन्होंने लॉन्च किया था। sbi ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को पहला नॉन लिबोर लोन दिया था सोफर बेंचमार्क पर, क्योंकि लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट को आरबीआई ने मना कर दिया कि उस रेट पे कोई लोन नहीं देगा। तो फिर इन्होंने यूएसए के बेंचमार्क सोफर पर लोन दिया था। एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोविंग्स, जब आप बाहर विदेश में, बाहर देश के बाहर जब कोई लोन देते हैं उसे कहते हैं। sbi को जापान की JBIC bank, Japan bank for international cooperation ने भी वन बिलियन डॉलर का लोन दिया था, ताकि जो भारत में जापान की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, जो कार बनाने वाली कंपनियां हैं, वो फोर्ड की तरह बंद ना हो जाए। sbi लाइफ इंश्योरेंस ने अभी एक पॉलिसी लॉन्च करी थी, e shield next life insurance policy. तो दोस्तों sbi के बारे में मैंने सब कुछ बता दिया कि नहीं बता दिया? बता दिया कि नहीं बता दिया बताओ? सब कुछ बता दिया है ना? तब फिर अब मत बोलना। आरजे वासु कह रहे हैं अच्छा सर कंकरिया लेक तो मैं जाके आया। तो कंकरिया लेक का जो डिजाइन है वो देखो, कंकरिया लेक का डिजाइन ऐसा ही है। sbi का, आरबीआई का कितना जीडीपी फोरकास्ट है कल मैंने आपको बताया था, कल मैंने आपको बताया था करीब 7.8 था यार, याद तो नहीं है मुझे, लेकिन कल मैंने इसको पढ़ाया था। चलिए, तो आप लोगों ने कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं दिया है। दोस्तों इंडिया वन पेमेंट को आरबीआई से भारत में व्हाइट लेबल एटीएम स्थापित करने के लिए स्थायी लाइसेंस प्राप्त हुआ है इंडिया वन पेमेंट लिमिटेड का मुख्यालय का। दोस्तों ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था। इंडिया वन पेमेंट ने 10,000 व्हाइट लेबल एटीएम लॉन्च किए हैं, 10,000 एटीएम दोस्तों लॉन्च किए हैं डब्ल्यू एल ए एटीएम। ये भी एक रिकॉर्ड भारत में इंडिया वन पेमेंट ने बनाया। व्हाइट लेबल एटीएम किसे कहते हैं दोस्तों? जब कोई नॉन बैंकिंग कंपनी यानी कि जो बैंक नहीं है वो ATM machine, automated teller machine launch कर रही है तो उसके एटीएम को व्हाइट लेबल एटीएम कहते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में बार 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 पूछता है। व्हाइट लेबल एटीएम में 100% एफडीआई भी है और 100 करोड़ रुपए पूंजी से आप शुरू भी कर सकते हैं।
100 करोड़ की पूंजी से आप क्रेडिट कार्ड का बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं कि एनबीएफसी को भी अब ये अप्रूवल मिल गया है। दोस्तों, जैसे कि भारत में 2013 में टाटा ने सबसे पहले मुंबई में टाटा इंडी कैश नाम से एक व्हाइट लेबल एटीएम लॉन्च किया था, Tata payment solution private limited ने। तो टाटा का तो कोई बैंक है नहीं, वो मशीन लगा रहा है तो वो व्हाइट लेबल एटीएम है। जैसे कि दोस्तों मुथूट फाइनेंस कोई बैंक है नहीं, वो एटीएम लगा रहा है तो व्हाइट लेबल एटीएम है। दोस्तों ये एक ब्रांडिंग और मार्केटिंग का भी तरीका होता है, जब आप नीड होती है तो आप जब किसी एटीएम पे जाते हो। जैसे कि केदारनाथ में कोई भी एटीएम नहीं था एचडीएफसी बैंक के अलावा, और रास्ते भर एचडीएफसी बैंक का लोगो और ब्रांडिंग हुई थी कि भाई आराम से चलिए, आगे रिस्क है, आराम से चलिए, शांति से चलिए, प्याऊ है यहाँ पे, यहाँ पे एटीएम है, मतलब ये एक तरीका भी होता है। खैर, अगर किसी भी एटीएम में आपका पैसा फंस जाता है और ट्रांजैक्शन के पांच दिन के अंदर अगर आपको पैसा नहीं मिलता है तो सौ रुपए पर डे आपको वो बैंक भुगतान करेगी। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। आरजे वासु कह रहे सर टाइम्स ऑफ इन्फ्लेशन पर सेशन ले लीजिए। आज रात को 9 बजे, आज रात को 10 बजे से फाइनेंशियल current affairs की क्लास शुरू हो गई है ऐप पर, सब लोग रात को 10 बजे आ जाइएगा, ठीक है। और मैंने टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन पढ़ाया है इन ना, आप लोगों को मैं बता भी देता हूं कैसे मिलेगा। आप लोग मैंने ऐप पे जाइए, फ्री स्पेशल क्लास है, और ऐप पे जाने के बाद मेरी प्रोफाइल पे जाइए, Piyush Singh वाले पे, Piyush Singh प्रोफाइल पे जाइए। उसके बाद वहां पे सर्च करिए सी ऑल, सी ऑल में जाइए फ्री क्लास में, यानी स्पेशल क्लास में, प्लस वाले में नहीं, स्पेशल क्लास वाले में। वहां पे जाएंगे और जब आप फाइनेंशियल अवेयरनेस फिल्टर लगाएंगे, कौन सा फाइनेंशियल अवेयरनेस का फिल्टर लगाएंगे, तो आपको इतने सारे बेसिक बैंकिंग बैच मिलेंगे, इतने सारे चैप्टर मैंने पढ़ाए हैं। वैसे अभी मैं फिर से प्लस बैच पे शुरू करने वाला हूं परसों से, रात को शाम को सात से नौ, ठीक है।
तो आपको मिल जाएगा मेरा सारा बैंकिंग की क्लास। यहाँ पे फाइनेंशियल अवेयरनेस सर्च करिएगा फिल्टर में फाइनेंशियल अवेयरनेस, ठीक है, मिल जाएगा आपको। खैर हम लोग बात क्या कर रहे थे, ट्रांजैक्शन के पांच दिन के अंदर अगर आपको पैसा नहीं आया तो सौ रुपए पर डे अगर एटीएम के केस में, और अगर गूगल पे, फोन पे या फिर फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और स्विगी पे आपका पैसा ऑनलाइन पेमेंट में फंस जाता है और सामान नहीं मिलता तो ट्रांजैक्शन के 24 घंटे के अंदर अगर पैसा आईआरसीटीसी ने वापस नहीं भेजा तो दोस्तों उसको सौ रुपए पर डे आपको भुगतान करना पड़ेगा। ये भी है, ये तो आपको फायदा है। लेकिन अभी कैश आउट हो जाता है दोस्तों एटीएम में से, हम लोग बड़े टेंशन में होते हैं यार, एटीएम पे गए, लाइन लगाए, पता चला पैसा ही नहीं है। तो दोस्तों अगर एटीएम में पैसा नहीं रहता है महीने में 10 घंटे से ज्यादा, तो पर एटीएम बैंक को भुगतान करना होगा, आरबीआई उससे पेनाल्टी लेगी। क्या लेगी? पेनाल्टी लेगी भैया, याद रखिएगा, ठीक है, समझ गए। चलिए दोस्तों बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों ये इंडिया वन एटीएम है जिसने दस हजार व्हाइट लेबल एटीएम का जो है रिकॉर्ड बनाया है, और इसका जो हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में है, और सन 2006 में ये आया था। व्हाइट लेबल एटीएम के केस में वो दस हजार रुपए की पेनाल्टी वो बैंक देगी जो उसमें पैसा भरने का ठेका ली हुई है, ठीक है। चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन भी आरबीआई असिस्टेंट मेंस में अभी आया था 8 मई को, पिछले हफ्ते। किस संस्था ने दुनिया का पहला वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड जारी किया है? Which institution issued the world's first wildlife conservation bond? WCB। तो दोस्तों दुनिया का पहला वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड ये जो है वर्ल्ड बैंक ने जारी किया है वन हॉर्न राइनो के लिए, एक सिंग वाले गैंडे के लिए। दोस्तों ये साउथ अफ्रीका के दो जंगलों के लिए ये बॉन्ड जारी किया गया है डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था दोस्तों। साउथ अफ्रीका का एक नेशनल पार्क है एडो एलिफेंट नेशनल पार्क, और दूसरा है Great Fish River Nature Reserve. Great Fish River Nature Reserve, इन दोनों के लिए दोस्तों दुनिया का पहला wild life conservation bond World Bank द्वारा जारी किया गया। वर्ल्ड बैंक ने अभी रैंप प्रोग्राम चलाया एमएसएमई के लिए, स्टार्स प्रोग्राम चलाया टीचिंग और रीडिंग को स्टेट में आगे बढ़ाने के लिए, वाटरशेड मैनेजमेंट के लिए रिवॉर्ड प्रोग्राम चलाया था वर्ल्ड बैंक ने। और दोस्तों वर्ल्ड बैंक के हेड डेविड मालपस हैं और सीएफओ और एमडी अंशुला कांत हैं और वर्ल्ड बैंक की पांच ग्रुप भी है दोस्तों, और वर्ल्ड बैंक के रणजीत सिंह दिसाले एजुकेशन एडवाइजर भी हैं। वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। आईएमएफ इसकी जुड़वा बहन है। दोनों का जन्म ब्रिटन वुड समिट से हुआ था 1944 में। 1944 में वर्ल्ड बैंक आ गई थी। आज उसके 189 कंट्रीज मेंबर हैं, आखिरी मेंबर नौरू है। और दोस्तों आईएमएफ के 190 मेंबर हो गए, वो 1945 में आई थी और उसका आखिरी मेंबर है एंडोरा लियोन। उसकी अपनी आईएमएफ की करेंसी भी है एसडीआर, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, और क्रिस्टालिना जॉर्जीवा हेड हैं और डिप्टी एमडी हैं Gita Gopinath. IMF world bank की पांच ग्रुप है। वर्ल्ड बैंक का ऑफिशियल नेम है आईबीआरडी, एमआईजीए भी एक उसी का विंग है, इन्वेस्टमेंट विंग है आईएफसी, कंसेशनल सॉफ्ट लोन कम ब्याज पे लोन जो देता है वो है आईडीए, और डिस्प्यूट जो देखता है उसका नाम है आईसीएसआईडी। दोस्तों हाल ही में तीन महीने के लिए कैथोलिक सीरियन बैंक के इंटरिम प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सीएमडी। इंटरिम का मतलब होता है अल्पकालीन, जब तक परमानेंट व्यवस्था नहीं हो जाती तब तक किसी अंदर के ही बंदे को बना दिया जाता है, क्योंकि वो बंदा रिटायर हो गया है पहले वाला। प्रलय मोंडल दोस्तों कैथोलिक सीरियन बैंक के इंटरिम सीएमडी बन गए हैं। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। कैथोलिक सीरियन बैंक का हेडक्वार्टर थ्रिसूर केरला में है। दोस्तों which state has top the export preparedness index 2021? निर्यात तैयारी सूचकांक में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो गुजरात ने हासिल किया है। क्योंकि दोस्तों गुजरात के बारे में कल हम लोगों ने बहुत बड़ा पढ़ा था, दो पेज का, जिसमें हम लोगों ने गुजरात का पोस्टमार्टम किया था, केवड़िया का अलग किया था, गांधीनगर का अलग किया था, जामनगर का अलग किया था, अहमदाबाद का अलग किया था, सोल सूरत का अलग, धोलावीरा का अलग, कच्छ का अलग, किसी को नहीं छोड़ा था हम लोग ने। तो वो कल के सेशन में हो चुका है। तो गुजरात का पोस्टमार्टम आज हम लोग नहीं करेंगे। गुजरात गुड गवर्नेंस इंडेक्स में भी टॉप पे है, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में भी टॉप पर है। Gujarat solar rooftop installation, rooftop installation में टॉप पे है, सोलर एनर्जी में नहीं। सोलर में तो राजस्थान टॉप पे है और राजस्थान सोलर पे टॉप पे है, रिन्यूएबल एनर्जी में नहीं, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी में तो तमिलनाडु टॉप पर है।
दोस्तों, अमेरिकी कंप्यूटर वैज्ञानिक स्टीव विलहाइट का हाल ही में निधन हो गया। निम्नलिखित में से किसका आविष्कार स्टीव विलहाइट ने 1987 में किया था? तो दोस्तों, आप लोग जिफ फॉर्मेट बहुत बना बना के भेजते हो, तो ये जो जिफ फॉर्मेट का जो आविष्कार था, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट, जिफ का फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में आ सकता है क्योंकि इनका निधन अभी ही हुआ है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। नाम क्या है इनका? स्टीव विलहाइट। ठीक है, क्या नाम है? स्टीव विलहाइट। समझ गए? चलिए, स्टीव विलहाइट, ओके। तो दोस्तों, ये जो विल स्मिथ थे, ये जो है हाइट में ज्यादा है, इन्होंने ऑस्कर में स्टीव को थप्पड़ मारा, जिसके बाद उनका जिफ फाइल जो है, जिफ इमेज बहुत ज्यादा वायरल हो गया। तो वैसे तो उन्होंने थप्पड़ तो क्रिस रॉक को मारा था, लेकिन हम लोग को क्या करना है, हम लोग को तो ये याद करना है। ठीक है दोस्तों, हाल ही में कौन डेटा और analytics firm Dun and Bradstreet के अंतर्राष्ट्रीय रणनीतिक सलाहकार बोर्ड में शामिल हुए हैं? दोस्तों, लोग इसे डन एंड ब्रैडस्ट्रीट पढ़ते हैं, लेकिन मैं तो याद करने का अलग ही तरीका रखता हूं। मैंने इसको बन और ब्रेड याद किया है। कौन मुझे रोक लेगा, कौन मुझे गलत साबित कर देगा? क्योंकि ऑप्शनल क्वेश्चन आएगा, मैं तो बन एंड ब्रेड याद किया हूं और डन एंड ब्रेड स्ट्रीट आएगा तो मुझे तो याद हो जाएगा। इसलिए कभी आप इसको थ्योरेटिकल पढ़ाई की तरह कॉम्पिटिटिव एग्जाम को मत पढ़ना, बहुत ज्यादा पढ़ना है, हर चीज याद नहीं हो सकता, लेकिन एक रिलेशन बिल्ड कर लो तो वो चीज याद हो जाती है। तो जैसे कि हम लोग को पता है कि अगर एडवाइजरी बोर्ड है, बोर्ड है तो रजनीश कुमार ही शामिल हुए होंगे, लेकिन रजनीश कुमार किसमें किसमें शामिल हुए हैं ये बड़ा कंफ्यूजन है। तो भैया हमको ये नाम नहीं याद हो रहा था, हमको तो एल एन टी इन्फोटेक का नाम याद हो गया, एच एस बी सी का नाम याद हो गया, ओयो का नाम याद हो गया, H S B C Asia Pacific का नाम याद हो गया, आंध्र प्रदेश का भी नाम याद हो गया, कस्टोडियन ऑफ द ट्रस्ट. ये डन एंड ब्रेड स्ट्रीट नहीं याद हो रहा, हम बन एंड ब्रेड याद कर लिए। हम क्या याद कर लिए? बन एंड ब्रेड याद कर लिए। अब ऑप्शन में आएगा तो हम कर लेंगे। तो रियल जब भी कोई चीज आपको टफ लगे और आपको लगे कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फिर आपको क्वेश्चन और आंसर को रिलेट कर देना चाहिए, मिक्स्ड कर देना चाहिए। दोस्तों मेरे साथ रहोगे मैं सब सिखा दूंगा, ठीक है। ये वही रजनीश कुमार हैं जिनको हर कंपनी अपने बोर्ड में लेना चाहती है। ये वही रजनीश कुमार है जिन्होंने custodian of the trust book लिखी है।
ऐसे ही दोस्तों आईबीएम कंपनी के अरविंद कृष्णा, जो कि अमेरिकन कंपनी है आईबीएम, उसके जो सीईओ हैं अरविंद कृष्णा, वो अमेरिका के सेंट्रल बैंक के बोर्ड में शामिल हुए हैं। अमेरिका का सेंट्रल बोर्ड कौन सा है? Federal Reserve Bank of New York, उसमें शामिल हुए हैं। आरजे वासु कह रहे सर अकेला बंदा आधी इंडस्ट्री संभाल रहा। हाँ, एक राज्य भी संभाल रहा भाई, आंध्र प्रदेश। तमिलनाडु के हैं रघुराम राजन, आंध्र प्रदेश के ये हैं। और जबकि उर्जित पटेल चले गए एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट बनके। दोस्तों रक्षा मंत्रालय में सलाहकार के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? रक्षा मंत्रालय में सलाहकार के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो लेफ्टिनेंट जनरल विनोद जी खंडारे को अपॉइंट किया गया। दोस्तों मनोज पांडे जो हैं ये बन गए हैं आपके जनरल, मनोज मुकुंद नरवणे की जगह पे, ठीक है। और मनोज नाम से एक और थे कोई खंडारिया फंडारिया कटारिया वटारिया करके, वो डीजीएमओ बने हैं, director general in military operation. Navy के हेड बने हैं आर हरि कुमार, और जी अशोक भी उनमें कुछ बने हैं, उसमें कुछ एडवाइजर एडवाइजर टाइप के। उसके बाद बने हैं आपके आर हरि कुमार, तो नेवी चीफ हो गए। एयरफोर्स के चीफ हो गए आपके, एयरफोर्स के हेड हो गए विवेक राम चौधरी, ठीक है, समझ गए। मनोज सोनी यूपीएससी के हो गए, very good. Indian coast guard के वीरेंद्र सिंह पठानिया हो गए, very good. Nidhi Chhibber CBSE के हो गए, वेरी गुड। सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हो गए। हर्षवर्धन श्रृंगला हो गए जी ट्वेंटी के कोऑर्डिनेटर। हर्षवर्धन श्रृंगला की जगह विदेश सचिव हो गए आपके विनय मोहन क्वात्रा। फिक्की के एफएलओ की हेड हो गई जयंती दालमिया। नैस्कॉम के हेड हो गए कृष्णन रामानुजन। एसोचेम के हेड हो गए विनीत अग्रवाल। फिक्की के हेड हो गए आपके संजीव मेहता। और सीआईआई के हेड कौन हो गए? सीआईआई के हेड टीवी नरेंद्रन की जगह हो गए संजीव बजाज, है ना।
ठीक है, सेबी के हेड हो गए माधबी पुरी बुच। सेबी की हेड हो गई माधबी पुरी बुच, पहली नॉन आईएएस, पहली महिला, पहली प्राइवेट कंपनी से, आईसीआईसीआई सिक्योरिटी की हेड थी। ठीक है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ओला ने अभी एक बैंक, बैंकिंग सेक्टर में आ गया है और एक नियो बैंक को उसने एक्वायर किया है, अवेल फाइनेंस को। दोस्तों ओला अभी इलेक्ट्रिक स्कूटर के फील्ड में आ गया था। दुनिया की सबसे बड़ी ओला ने स्कूटर फैक्ट्री तमिलनाडु में चेन्नई में ओपन करी थी। अब दोस्तों ओला जो कि एक, देखो इसमें भी एक क्वेश्चन आया था, ओला क्या है? वो जो है राइड बुकिंग कंपनी है, उसको और जैसे ही स्विगी और जोमेटो फूड डिलीवरी कंपनी है, फूड बनाती नहीं है, वैसे ही तो भाविश अग्रवाल इसके हेड है। ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। ठीक है, एलआईसी वालों का तो कट गया है, जैसे पेटीएम वालों का कटा था, समझ गए। ओला के सीईओ दोस्तों हैं भाविश अग्रवाल। ओला जो है एक राइड हेलिंग कंपनी है, इसने अवेल फाइनेंस को खरीद लिया है। ठीक है, मोबिलिटी फर्म है ओला। दोस्तों मारिया मार्सेल जो कि सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में गवर्नर ऑफ द ईयर के अवार्ड से सम्मानित हुए हैं, ये किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं? किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर है? दोस्तों जैसे पेटीएम वालों को आईपीओ में घाटा हुआ, वैसे ही इनको भी घाटा हो गया, एलआईसी वालों को भी। नौ सौ उनचास रुपए में आईपीओ बुक हुआ था और 800 कुछ रुपए उनको मिले हैं। तो अब तो हमें लग रहा है कि आईपीओ आने के बाद शेयर खरीदना चाहिए, इतना जल्दी नहीं करना चाहिए कि आईपीओ ही मिल जाए। अब तो आईपीओ जिसको नहीं मिल रहा है, वो जिसने नहीं निवेश किया वो फायदे में रह रहा है। दोस्तों मारियो मार्सेल जिन्हें सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में गवर्नर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है, वह किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं? तो ये किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं? चिली के। चिली के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऐसे ही एक बार सेंट्रल बैंक ऑफ द पूरी गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड हमारे देश के भी एक गवर्नर को मिल चुका है, हमारे देश के भी सेंट्रल बैंक के किसी गवर्नर को मिला है। उनका नाम आप लोगों को बताना है, उनका नाम आप लोगों को बताना है।
दोस्तों, सरकार ने भारत की विरासत, संस्कृति और विविधता को प्रदर्शित करने के लिए किस स्थान पर 10 दिन तक चलने वाले भारत भाग्य विधाता उत्सव का आयोजन किया है? 10 दिन तक चलने वाले भारत भाग्य विधाता उत्सव का आयोजन किया है दोस्तों रेड फोर्ट में, लाल किले में दोस्तों जो है भारत भाग्य विधाता उत्सव का आयोजन किया। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो दोस्तों ये भी याद रखिएगा। दोस्तों ये जो डालमिया है ये मॉन्यूमेंट मित्र हैं, ये भी याद रखिएगा। कभी एक विवाद हुआ था, अगर आपको याद हो, अगर आपकी याददाश्त अच्छी हो तो आपको ये जो है याद रहा होगा कि एक बार ये र्यूमर उड़ा था कि लाल किला को मोदी ने डालमिया को बेच दिया। सर कोई भी मीडिया असम में आई बॉर्ड के बारे में बात नहीं कर रहा है, कृपया आप उसके बारे में ऊपर वीडियो बनाएं जिससे सबको पता चले कि कितना नुकसान हुआ और कितने बेघर हुए। ठीक है, मैं देखता हूं। अंकित अवस्थी सर को आप जो है इसको एकदम टेंशन मत लीजिए, ठीक है। दोस्तों आपने ये खबर सुनी होगी, डालमिया ने खरीद लिया, बेच दिया मोदी ने। अच्छा, बेच दिया होता तो मोदी ऐसे तान के चल रहा होता क्या, सीना तान के, और उससे छोड़े होते क्या कोई दुनिया में? दोस्तों अमेरिका में एक परंपरा है, एडॉप्ट अ ग्रेवयार्ड। जितनी इन अमेरिकन आर्मी के लोगों की डेथ होती है उनकी कब्र बनती है, उनकी ग्रेवयार्ड, उसमें उनकी कब्र को एक आम नागरिक गोद लेता है कि मैं रोज इस ग्रेवयार्ड की देखभाल करूंगा, इस पर एक फूल रोज चढ़ाऊंगा, इसने हमारे देश के लिए जान दी है। सांसदों, सांसद आदर्श ग्राम योजना आई थी जिसमें कि हर सांसद को एक गांव गोद लेना था अपने संसदीय क्षेत्र में। इसका यह मतलब थोड़ी है कि सांसद ने गांव खरीद लिया या सरकार ने सांसद को गांव बेच दिया। अडॉप्ट करने का मतलब है कि हम तुम्हारी देखभाल करेंगे। जब 27 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड हेरिटेज डे, जिस दिन 20 रुपए टिकट नहीं लगता ताजमहल में, हम गए थे एक बार उसी दिन, तो दोस्तों एक उस दिन भारत सरकार ने इन उद्योगपतियों को यह कहा कि यार देश के मॉन्यूमेंट की हालत बहुत खराब है, कितने ऐसे जगह हैं जो सांस्कृतिक ऐतिहासिक धरोहर है, रख रखाव कोई नहीं करने वाला है, मेंटेनेंस कोई करने वाला नहीं है, गार्डन को कोई देखभाल करने वाला नहीं है, कोई वहां लाइट शो चला दे, कोई वहां बेंच लगवा दे, प्याऊ बनवा दे, तो वहां टूरिज्म बढ़ जाएगा। टूरिज्म को बढ़ाने के लिए वर्ल्ड टूरिज्म डे जो है 27 सितंबर को जो मैंने आपको बताया, ठीक है। लेखपाल के लिए तुम कयामत तक तैयारी करो, कयामत तक तैयारी करो, कयामत तक तैयारी करो, कयामत तक तैयारी करो, आखिरी तैयारी करो, आखिरी डेट तक तैयारी करो, एग्जाम हॉल में पहुंचने के पहले तक तैयारी करो, एग्जाम हॉल में पहुंचने के पहले तक तैयारी करो, ठीक है। जितने बार तुमने लिखा उतने बार हमने भी बताया है। दोस्तों सीएसआर एक्ट में क्या होता है कि कंपनियों को अपने प्रॉफिट का 2% खर्च करना होता है सामाजिक दायित्वों में, सोशल कॉज में, सोशल कॉज में दोस्तों खर्च करना होता है। तो इसलिए जो है डालमिया को बोला गया कि तुम अपने एवरेज प्रॉफिट का जो 2% खर्च करते हो वो जो है तुम खर्च कर सकते हो किसमें, तो इसमें खर्च कर दो, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा, समझ गए। तो अब इंडिया गेट पे आप लाइट शो देखोगे, गुरु तेग बहादुर जी की जयंती पे देखोगे गुरु तेग बहादुर जी का लाइट शो चला, वहां पे से कितना टन कूड़ा निकलवाया डालमिया ने, कितना जो है साफ सफाई उसको मेंटेनेंस का काम कर रहे हैं, ठीक है, समझ गए। तो दोस्तों ये जो है डालमिया जो है मॉन्यूमेंट मित्र के रूप में है लाल किले के। लाल किले में ही दोस्तों 21 अक्टूबर को 21 अक्टूबर को भारत का सबसे बड़ा खादी का तिरंगा फहराया गया था, फ्लैग फहराया गया था। 21 अक्टूबर को फहराया गया था दोस्तों फ्लैग, जब 100 करोड़ वैक्सीन लगे थे, 100 करोड़ वैक्सीन लगे थे, 100 करोड़ वैक्सीन दोस्तों इसी दिन कंप्लीट हुए थे। समझ गए, समझ गए। चलो तो ये है लाल किले की कहानी। लाल किला दोस्तों दो जगह है, एक आगरा में भी रेड फोर्ट है और एक आपका वहां पर भी है दिल्ली वाला। लाल किला जो आगरा वाला है वो बहुत बड़ा है, उसको तो भाई सारे मुगल बादशाहों ने बनवाया है, अकबर से लेके औरंगजेब तक ने, शाहजहां तक ने उसको डेवलप करा है, लेकिन इसको जो है शाहजहां ने बनवाया था दिल्ली वाले।
दोस्तों अर्थ आवर डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो अर्थ आवर डे हर साल जो है वो मई के आखिरी शनिवार को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है भैया? मई के आखिरी शनिवार को दुनिया भर में अर्थ आवर डे मनाया जाता है। ठीक है, इस, इसी दिन शायद एक घंटे के लिए लाइट बंद करके पूरी दुनिया रहती है, है कि नहीं? समझ में आ रही है कि नहीं बात? दोस्तों 2022 में अर्थ आवर डे की थीम क्या थी? अर्थ आवर डे की थीम क्या थी दोस्तों? तो दोस्तों जो है अर्थ आवर डे की जो थीम है इस बार की वो है shape our future. Shape our future जो है दोस्तों ये जो है 2022 में अर्थ आवर डे की थीम है। दोस्तों विंग्स इंडिया 2022 में सामान्य कैटेगरी के तहत किस हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में चुना गया है? Which airport has been adjudged as the best airport under the general category at the Wing India? दोस्तों विंग इंडिया प्रोग्राम बेगमपेट में हवाई अड्डे पे मनाया गया ज्योतिरादित्य सिंधिया सिविल एविएशन मिनिस्टर के द्वारा हैदराबाद में। विंग्स इंडिया में दोस्तों एग्जीबिशन लगाया गया, एक से एक प्लेन का, एक से एक हेलीकॉप्टर्स का एग्जीबिशन था। इसी प्रोग्राम में दोस्तों केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट जो बेंगलोर का एयरपोर्ट है उसे जो है दोस्तों बेस्ट हवाई अड्डे के रूप में चुना गया। इसको दो अवार्ड दिए गए। केम्पेगौड़ा के अलावा दोस्तों यहाँ पे बेंगलोर में एक नया एयरपोर्ट भी बन रहा है जिसे शिवमोग्गा एयरपोर्ट कहते हैं, जो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जी के नाम पर जो है स्थापित किया गया है। बी एस येदियुरप्पा जी के नाम पर उसका नाम रखा जा रहा है बसवराज बोम्मई जी के द्वारा जो है अपने पूर्व गुरु, अपने जो है जिनके वो उत्तराधिकारी हैं, उनके नाम पर रखा गया है बी एस येदियुरप्पा जी के नाम पर। बी एस येदियुरप्पा जी अमित शाह की तरह, जेपी नड्डा की तरह भाजपा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। दोस्तों दो अवार्ड केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को मिला है। केम्पेगौड़ा साहब बेंगलोर के जनक माने जाते हैं और इन्हें जो है दो अवार्ड मिला है दोस्तों, बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिला है और एविएशन इनोवेशन का अवार्ड भी मिला है। इसी प्रोग्राम में दोस्तों कोचीन एयरपोर्ट जो दुनिया का पहला सोलर एनर्जी से चलने वाला एयरपोर्ट है जो केरल में है, इसको कोविड नाइनटीन चैंपियन अवार्ड मिला है। इसे कोविड नाइनटीन चैंपियन अवार्ड मिला है। दोस्तों इसके अलावा मुंबई का छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट जो है इसने कौन सा अवार्ड जीता है? तो aviation sustainability and environment award जीता है अपनी ग्रीन प्रैक्टिसेस के लिए, अपने पर्यावरण संबंधी अच्छे प्रैक्टिसेस के लिए। दोस्तों दुनिया का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट जो है अमेरिका का एटलांटा एयरपोर्ट है।
दूसरे नंबर पे दोस्तों दुनिया का सबसे busy airport Indira Gandhi airport New Delhi वाला है, आईजीआई एयरपोर्ट। और दोस्तों तीसरे नंबर पे जो है वो दुबई का एयरपोर्ट है दोस्तों, जो सबसे बिजी एयरपोर्ट है। तो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बिजी एयरपोर्ट है, जो कि कोरोना के पहले तेईसवें नंबर का सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट था, वो अब दूसरे नंबर का सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट है। समझ में आ रही है बात? बताओ, एकदम बढ़िया बढ़िया बात बताए हैं कि नहीं? तो पैसा वसूल हो गया कि नहीं तुम लोगों का? पैसा ऐसा दिए नहीं हो, प्लस Subscription ले लो PSR10 code use करके, है ना। तो दोस्तों रात को 10 बजे अब हम लोग को मिलना है ऐप पर फाइनेंशियल current affairs की क्लास को आज रात 10 बजे से जीए बाई पीयूष से टेलीग्राम पे उसका लिंक मैं भेज दूंगा, भेज दूंगा, ठीक है। तो भाई इतनी बढ़िया बढ़िया मजेदार बात मैंने आप लोग को बताई है, ठीक है। ये जो मुंबई का छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसके 74% हिस्सेदार हैं अदानी। अदानी जो दुनिया के पांचवें नंबर के अमीर आदमी हैं, जिन्होंने वॉरेन बफेट को पीछे कर दिया, मुकेश अंबानी को पीछे कर दिया, एशिया के सबसे अमीर आदमी हैं। अडानी विलमार ने हिंदुस्तान यूनिलीवर को पीछे कर दिया। अडानी ने सबसे सस्ता नहीं सबसे अच्छा सीमेंट खरीद लिया है, एसीसी सीमेंट, कई बोरिया सीमेंट खरीदा है इन्होंने, एसीसी सीमेंट, अंबुजा सीमेंट सब खरीद लिया है। अब जो है ये सब बाप का दादा का सबका बदला लेंगे, सबका घर बनवाएंगे। चलिए दोस्तों आज का सेशन इतना ही रखते हैं। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए। Bye bye, take care, God bless you all.